नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है CHAI PE CHARCHA और talk show by Khushbu Seth season two. आज हमारे साथ जुड़े हैं Alpesh Shah, जो कि एक कंप्यूटर क्लासेस रन करते हैं। उसके अलावा वो बहुत सारे ग्रुप से एसोसिएटेड है। तो let's welcome Alpesh Shah on CHAI PE CHARCHA.
Thank you Khushbu.
So Alpesh ji, आपके जैनिक करके कंप्यूटर क्लासेस आप रन करते हो, सो, उनके बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
Right. Uh, सबसे पहले तो Jashne Talent खुशबू मैडम को thank you very much कि आपने आज मुझे यहाँ पे बुलाया। मैंने उनका लास्ट शो देखा था, काफ़ी टैलेंटेड शो था और उन्होंने काफ़ी नए लोगों को वहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था। Janic Computers के बारे में बताऊँ तो Janic Computers मैंने 1993 मीन्स 31 इयर्स के पहले मैंने ये कंप्यूटर क्लासेस चालू किया।
ओह, It's a long journey.
It's a long journey. और लॉन्ग जर्नी से ज़्यादा जब मैं वो डे वन याद करता हूँ ना, तो मेरी एक वन रूम किचन की एक चाली में मेरा घर था।
हाँ। हाँ।
वहाँ पे अपनी चाय की टिपॉय, दो लोखंड की चेयर और एक भाड़े का कंप्यूटर, वहाँ से ये जर्नी मेरी स्टार्ट हुई है, जो आज मेरा खुद का एक 400 स्क्वायर फुट का शॉप है जहाँ पे मेरे पास 20 कंप्यूटर्स है और सेम बिल्डिंग में I have 3 B H K flat.
हाँ।
ये मेरी जर्नी पूरी 31 इयर्स की है कि जहाँ से मैंने ये पूरा स्टार्ट किया है।
ओह वाह। हाँ।
Now Janic Computers के बारे में ये बताना है कि गोरेगांव में आज की तारीख में अगर मैं बताऊं कि one of the leading computer institute, इतने सालों में करीबन मैंने 15 से 20 हज़ार स्टूडेंट को अभी तक ट्रेनिंग दिया है।
हम्म।
जब हमारे पास जूना मेन फ्रेम में जैसे कोबोल सिस्टम, डीबेस सिस्टम था, वहाँ से मैंने ये पूरी जर्नी चालू की।
हाँ।
वहाँ से आज हम यहाँ पे M S C I T जैसे गवर्नमेंट कोर्स है, पाइथन जैसा कोर्स है, टैली प्राइम जैसे कोर्स है, एडवांस एक्सेल है, ये सारा चीज़ हम लोग वहाँ पे सिखाते हैं।
सो, आपने जैसे बताया कि you have started, आपने वो बहुत जब भी कंप्यूटर नया आया था, सबके लिए कंप्यूटर एक नया आविष्कार था, एक न्यू इन्वेंशन था, वहाँ से आप कंप्यूटर क्लासेस चलाते हो।
Right.
So now the computer की प्रोग्रेस uh, बहुत बढ़ चुकी है, नए नए सॉफ्टवेयर्स आए हैं। सो, आपको क्या लगता है फ्यूचर में this is going to boom the society?
अभी कंप्यूटर ऐसा है कि आज अगर मैंने इतना सारा चीज़ मैं सिखाता हूँ, फिर भी मैं आज कह सकता हूँ कि मुझे सिर्फ कंप्यूटर में 50% का नॉलेज है। कंप्यूटर में इतनी सारी चीज़ है।
It's day by day updation. हाँ
हाँ, जैसे कि आज की तारीख में अगर हम लोग देखते हैं तो एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, चैट जीपीटी है, ये धीरे धीरे पूरा मार्केट आपका कैप्चर कर रहा है।
हाँ, यस यस। एआई तो it's like N अभी जो ट्रेंडिंग के लिए चल रहा है, जो सोशल मीडिया से ज़्यादा रिलेटेड वर्क ओरिएंटेड करते हो, तो उसके लिए AI is like a boom and it is helpful not only to the person related to the computers और कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट, बट जो कि जो नॉमिनल है, जो सोशल मीडिया भी यूज़ करते हैं, उसके लिए AI is also important.
Yes, राइट, right.
क्योंकि ये ऐसा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आज की तारीख में बच्चे जो कॉलेज में हैं और जो प्रोजेक्ट करते हैं, अगर हम गए कि एआई और चैट जीपीटी से जो हम लोग पहले यहाँ पे एक एक दो दो दिन में हम लोग पूरे प्रोजेक्ट बनाते थे, आज खाली within ten to fifteen minutes में पूरा का पूरा प्रोजेक्ट रेडी हो जाता है, पूरा का पूरा प्रोजेक्ट रेडी हो जाता है।
हम्म। हाँ। हाँ, पूरा प्रोजेक्ट से हो जाता है। यस बट अभी education department is still not allowing कि, कि हमारे किड्स हमारे बच्चे एआई यूज़ करें। बहुत सारी स्कूल्स है वहाँ पे ये सारे ऑब्जेक्शंस लगाए हैं लेकिन जब भी कॉलेज की बात होती है तो वहाँ पे कॉलेज गोइंग किड्स तो एआई यूज़ करते हैं।
यूज़ करते हैं।
uh, सभी चीज़ों का एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज होता है। एआई का तो एडवांटेज बहुत सारे हैं ये डिसएडवांटेज भी हो जाता है कि बच्चे अपने आप कुछ नहीं लिख पाते।
यस यस जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि आज अगर मैं एक पेपर पे आपको एक पंद्रह बीस नंबर्स लिख के दूँ, हम within a fraction of second हम लोग को टोटल मैन्युअली करके दे सकते हैं।
हाँ।
आज के बच्चे लोग को बताऊँ, उनको कैलकुलेटर कंपलसरी यूज़ करना है।
यस हाँ।
ये डिफरेंस है रेगुलर कंप्यूटर और एआई और चैट जीपीटी का।
Yes and one more thing मैं कहना चाहूँगी इसमें पर्सनल थिंग हम पहले के ज़माने I we used to do diaries you know daily activities के लिए।
right
So now the people are on the mobile तो मोबाइल में ही शेड्यूल कर देते हैं सारे कि you know timing wise ये वाइज अलार्म क्लॉक बजते हैं। तो उनकी मेमोरी स्पेन भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि you know कम हो गई है बहुत सारी टेक्नोलॉजी पे चले गए हैं ये लोग।
लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज़ बताता हूँ, भले मोबाइल पे आज लोग बोलते हैं कि बच्चे लोग मोबाइल में गेम खेलते, ये खेलते, लेकिन अगर एज अ पेरेंट्स अगर हम उनको मोबाइल के अंदर ही बहुत सारी ऐसी ऐप है कि जो ऐप बच्चे लोगों को माइंड डेवलप करने के लिए, जैसे कि अभी मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, हम एक ऐप के बारे में नॉर्मली बच्चे लोग को दिखाते हैं जो ब्लाइंड लोग है, ब्लाइंड लोगों ने एक ऐप बनाई हुई है।
हम्म। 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 हाँ। ओके।
अगर आप अपने मोबाइल में वो ऐप आपने डाउनलोड कर दी है ना, तो सपोज मैं अगर ब्लाइंड हूँ, मैं कोई चीज़ लेने जा रहा हूँ, मैं उसके ऊपर जाके क्लिक करता हूँ, एक सेकंड के लिए कोई भी एक कनेक्ट होता है, वो खाली पूछता है सामने का कलर कौन सा है, रेड है कि राइट है, हम खाली उनको बोलते हो वो ऐप डिस्कनेक्ट हो जाती है।
हम्म।
ये टाइप की ऐप है, ऐसे बहुत सारी ऐप है जो एक्चुअली ये बहुत सारी यूज़फुल है बच्चे लोग के लिए।
बेच बहुत सारी यूज़फुल ऐप है बच्चे लोग के।
तो हम ऐसे सोचते हैं कि रादर देन उनको ज़्यादा टाइम स्पेंड करो यूट्यूब से, ऐसे ऐप वगैरह अगर पेरेंट्स भी है या एज अ टीचर, ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम लोग उनको दिखावें तो ज़्यादा से ज़्यादा वो उनके साथ कनेक्ट रह सकते
हाँ। हाँ। यस अल्पेश जी ने बहुत अच्छी बात की है। बच्चों को मोबाइल से दूर रखने से बेहतर है कि वो अगर दूर नहीं हो रहे हैं तो उनका माइंड ट्रांसलेट कीजिए हम ऐसी चीज़ों में जो उनके लिए यूज़फुल हो, जो ऐप उनके लिए बहुत यूज़फुल हो, ना ही कि वो पूरा दिन you know cartoons and movies and web series देखें।
yes अभी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ ऐसी है, अभी जैसे हम मेरे Janic Computers की बात करूँ तो मेरा यहाँ पे गोरेगांव में तो है ही है, एट द सेम टाइम मैं personally as a Alpesh Shah, I am a visiting faculty for N M and Mithibai college also, जहाँ पे मैं टैली एडवांस एक्सेल लेता हूँ।
हम्म। हाँ। हम्म।
गाँव देवी में हमारे मंगल प्रभात लोढ़ा जी हमारे जो कैबिनेट मिनिस्टर है, उनका एक शारदा मंदिर स्कूल है, तो लोढ़ा फाउंडेशन के मार्फत से वहाँ पे भी हमारा टैली और एडवांस एक्स का वो बच्चे लोगों को फ्री एजुकेशन वहाँ पे चलता है।
हम्म। This is very nice and very good thing.
yes
और आप बहुत सारे ग्रुप से एसोसिएटेड हो। You have a group, आपका जो ग्रुप है जेबीजी करके एक ग्रुप है, सो आप हमारे दर्शकों को उसके बारे में बताएंगे?
राइट। जेबीजी ग्रुप है जो हमारा जैन बिजनेस ग्रुप करके हम लोगों ने स्टार्ट किया था।
हाँ।
This is in year of 2017।
हम्म हम्म।
ये ग्रुप एक्चुअली ऐसा था कि हम जैसे गोरेगांव में हमारे काफ़ी कनेक्ट्स ऐसे हैं कि लेडीज़ लोग जो घर से कुछ बनाते हैं, तो उन्होंने आके हमको अप्रोच किया था कि हमको कुछ एक एडवर्टाइजमेंट के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए कि जो हमको अफोर्डेबल होवे।
हम्म। यस।
तो वो टाइम पे हमने हमारे साथ में मेरे और भी तीन एसोसिएट है, तुषार भाई, डिम्पल भाई, मेहुल भाई, कि हम लोगों ने चारों ने मिलके ये ग्रुप चालू किया जेबीजी करके, जो आज की तारीख में व्हाट्सअप प्लेटफॉर्म है, करीबन 48 टू 50 व्हाट्सअप ग्रुप चलते हैं और छः स्टेट अक्रॉस हमारा वो ग्रुप चलता है।
हम्म। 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 हम्म।
और ये ग्रुप का मेन काम है कि लोगों को उनके बी टू बी बिजनेस में हेल्प करना। And this is again it's a free of charge business group.
Okay.
हम लोगों को बिजनेस में हेल्प करते हैं।
Okay.
आज जैसे मुझे कोई रिक्वायरमेंट होती है, मुझे लगता है कि मैंने एक या दो बार उसमें कुछ मेरी रिक्वायरमेंट डाल दी, मुझे कम से कम दस फ़ोन सामने से आ जाते हैं कि हम लोग ये बनाते हैं।
Okay. हाँ।
तो ऐसे हम लोग लोगों को हेल्प करते हैं। ग्रुप कभी भी कहीं पे भी किसी को चार्ज नहीं करते। हाँ, किसी को एडवर्टाइजमेंट करना है अक्रॉस the forty eight group तो एक नॉमिनल हम लोग चार्ज लगा देते हैं।
Yes.
Otherwise only our purpose के लोगों को हम लोग free to free B to B उनका बिजनेस करें। और काफ़ी ऐसे लोगों का हमको फीडबैक भी आता है कि हम लोगों ने उनको बिजनेस के लिए हेल्प किया।
हम्म।
लोग जगह ढूंढते हैं बिजनेस के लिए, लेकिन हमारे प्लेटफॉर्म पे आके वो घर के माध्यम से भी उन्होंने काफ़ी कुछ वहाँ पे डेवलपमेंट कर दिया और अपना बिजनेस को प्रोग्रेस कर दिया है।
हम्म। हम्म। Yes yes. Yes yes एक प्लेटफॉर्म जो न्यू एंटरप्रेन्योर है उनको एक प्लेटफॉर्म चाहिए रहता है, एक माध्यम चाहिए रहता है जिसके द्वारा वो अपना काम लोगों तक पहुंचा सके। एंड आपने जो ग्रुप चालू किया है, it's a very nice thing कि वो अपना जो घर से भी क्यों ना चालू करे तो एक एडवर्टाइज हो जाती है उनकी कि दैट वो लोग कर रहे हैं, और एक ट्रस्टवर्दी हो जाता है क्योंकि हाँ ये फीमेल या ये मेल हमारे ग्रुप का है, तो एक ट्रस्ट भी बिल्डअप होता है कि आप किसी इंसान को जानते हो कि वही ग्रुप के हैं।
सही बात।
सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इन टुडेज लाइफ के हम uh, एक दूसरे से एसोसिएटेड करें और एक दूसरे की हेल्प करें।
इसके अलावा जैसे हमारा जेबीजी ग्रुप है, उसके अलावा भी मैं काफ़ी अलग अलग माध्यम से जुड़ा हुआ हूँ। जैसे कि गोरेगांव में हमारा गोरेगांव मर्चेंट एसोसिएशन है, जहाँ पे जो हमारे रिटेल शॉप है, जो स्टेशन के आजू बाजू में शॉप होते हैं, ऐसे करीबन 900 प्लस वहाँ पे शॉपकीपर हमारे मेंबर्स है गोरेगांव मर्चेंट एसोसिएशन।
हम्म हम्म। या रिटेल शॉप्स। हम्म।
वहाँ पे भी मैं एज अ ट्रेजरर करके हम वो दुकानदारों के रिलेटेड कुछ भी इश्यूज़ है वो सॉल्व करते हैं। मेरा एक ट्रस्ट चलता है, शिवाई चैरिटेबल ट्रस्ट। अभी शिवाई चैरिटेबल ट्रस्ट है जो करीबन लास्ट हम लोग पाँच साल से वो ट्रस्ट चला रहे हैं और वो ट्रस्ट के माध्यम से गरीबों की सेवा करना।
ओके हाँ। हम्म हम्म हम्म।
नाउ कभी फाइनेंस तो नहीं, बट हाँ अगर आपको हॉस्पिटलाइज वगैरह ज़रूरत है तो प्रधान प्रधानमंत्री की योजना के अंतर्गत या सीएम फंड से हम लोग उनको हॉस्पिटल में सेवा वगैरह देते हैं।
देते हाँ।
कोविड के टाइम पे हमने सबसे ज़्यादा करीबन नहीं नहीं तो मुझे लगता है 1500 से 2000 किट्स हम लोगों ने गरीबों में बांटी है सीएम के माध्यम से।
ओ हाँ।
तो ये सारा एक्टिविटी हमारा शिवाई चैरिटेबल ट्रस्ट करता है और उसमें भी हम लोग अलग अलग माध्यम से लोगों तक पहुंचते हैं। लोगों से आयुष्मान भारत हो या आपका राशन कार्ड हो, ये सारा चीज़ के हिसाब से हम लोग उनको हेल्प करते हैं।
ओके, बहुत बहुत सारी चीज़ें आपसे जानने मिली और बहुत सारी चीज़ें आप करते भी हैं और लोगों के बारे में सोचना वो बहुत अच्छा काम होता है। You know बहुत कहते हैं कि हम ये लोगों के लिए करना चाहते हैं, लेकिन एक्चुअली जो करता है it's a more important कि कौन करता है वो आप करते हो। आपने एक ग्रुप भी बनाया है, उसके अलावा आप चैरिटेबल ट्रस्ट भी करते हो, तो it's very good और बहुत ही अच्छी बात है। अल्पेश जी, आपके साथ CHAI PE CHARCHA पे वक्त कैसे बीत गया हमें पता ही नहीं चला। हमारे दर्शकों को भी ये शो बहुत अच्छा लगा होगा। डिस्क्रिप्शन में ज़रूर बताइएगा और कमेंट्स करके हमें बताइएगा आपको हमारा शो कैसा लगा, और डिस्क्रिप्शन में अल्पेश जी के बारे में सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। मिलते हैं अगले शुक्रवार को पाँच बजे।
Thank you so much.